ओम सर्व मंगलम इति शुभम। Shree Siddhi चैनल आपका स्वागत करता है। आज का विषय है निर्धन ब्राह्मण का उद्धार। एक बार देवर्षि नारद तीर्थ स्थानों का भ्रमण करते हुए पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे थे। उन्होंने देखा कि इस कलिकाल में मनुष्य बहुत दुख उठा रहे हैं। कहीं कोई भूखे पेट सो जाता है तो कहीं व्यक्ति मदिरा का दास बनकर क्लेश भोग रहा है, तो कोई असाध्य रोग से पीड़ित है। कलयुग के प्रभाव से मनुष्य धर्म का मार्ग भटक गए हैं और अपने कल्याण को भूल बैठे हैं। यह सब देखकर देवर्षि नारद बहुत दुखी हुए और वे अपनी शंका का समाधान पाने के लिए वैकुंठ की ओर चल पड़े। वैकुंठ पहुंचकर नारद जी ने श्रीहरि को प्रणाम कर बोले, हे जगत के पालनहार, अपने संसारियों का कष्ट हरण करो। वे सब कली के प्रभाव से अत्यंत कष्ट उठा रहे हैं। तब श्रीहरि बोले, हे देवर्षि, मृत्यु लोक को कर्म भूमि कहा जाता है। यहाँ मनुष्य जैसे कर्म करता है वैसे ही फल की प्राप्ति होती है और प्रारब्ध तो भोगने से ही कटता है। इस पर देवर्षि नारद बोले, तो क्या प्रभु ये संसारी लोग ऐसे ही कष्ट में रहेंगे? क्या इनके कल्याण का कोई मार्ग ना होगा? हे पुरुषोत्तम, आप तो शरणागत वत्सल हैं, दीनों पर दया करना आपका वचन है। सो हे कृपा मूर्ति, आप दीनों पर दया करें। तब श्री हरि बोले, हे नारद, तुम्हारी विनयपूर्ण वाणी से मैं संतुष्ट हुआ, इसलिए तुम्हारे समक्ष इस गुप्त रहस्य को प्रकट करता हूँ। सत्य ही ज्ञान है, सत्य ही धर्म है, सत्य ही हर प्राणी की गति और अंतिम अवस्था है। सत्य से ही तीनों लोक स्थिर हैं। हे नारद, सत्य से ही ज्ञान और वैराग्य का मार्ग खुलता है। तब मनुष्य के अंतर में भक्ति का अंकुर फूटता है। भक्ति ही प्राणी को मुझ तक लाती है और जो मुझ तक पहुंच गया उसे परमानंद की प्राप्ति होती है। आज प्रसंगवश मैं तुम्हें एक निर्धन ब्राह्मण के उद्धार का वर्णन करता हूँ, सुनो। लोक प्रसिद्ध काशी नगर में शतानंद नाम के एक विद्वान ब्राह्मण रहते थे। वे श्री नारायण के परम भक्त थे। ब्राह्मण शतानंद बहुत निर्धन एवं दीन थे। वे भिक्षावृत्ति से ही अपना और अपने परिवार का जीवन यापन करते थे। फिर भी उन्हें यह विश्वास था कि उनकी दीनता श्री नारायण से छिपी नहीं है। एक दिन वे हम पर अवश्य कृपा करेंगे। एक दिन की बात है, शतानंद भिक्षा मांगने के लिए दिन भर भटकते रहे। थक कर वे एक वृक्ष के नीचे विश्राम करने लगे। वहीं पर श्री नारायण वृद्ध ब्राह्मण के वेश में आकर रुके। वे ब्राह्मण वेशधारी श्री हरि ने शतानंद से पूछा, हे विप्रवर, आप किस कारण से कहाँ जा रहे हैं? तब शतानंद बोले, हे द्विश्रेष्ठ, मैं अपने परिवार के भरण पोषण के लिए धन याचना की कामना से धनिकों के यहाँ जा रहा हूँ। तब ब्राह्मण वेशधारी श्री हरि ने कहा, हे ब्राह्मण देव, सबसे बड़ा धनिक तो संसार में एक ही है, तुम उसकी शरण में क्यों नहीं जाते? जो उनसे मांगता है उसे फिर किसी और से मांगने की आवश्यकता नहीं होती। तब शतानंद ने कहा, हाँ भाई, मैं तुम्हारा आशय समझता हूँ। इसी उम्मीद में तो इधर उधर उनका नाम स्मरण करते हुए भटकता हूँ कि एक न एक दिन उनकी कृपा मुझ पर अवश्य होगी। तब ब्राह्मण वेशधारी श्रीहरि ने कहा, हे विप्रवर, इस कलिकाल में श्रीहरि की कृपा प्राप्त करने का एक सीधा और सरल मार्ग है। श्री सत्यनारायण की कथा का श्रवण करो। इससे तुम पर उन दयालु पुरुषोत्तम की शीघ्र ही कृपा होगी और तुम्हारी दरिद्रता का शमन वे अवश्य करेंगे। तब शतानंद ने कहा कि हे द्विश्रेष्ठ, यदि ऐसा है तो मैं कल ही श्री सत्यनारायण की कथा करूंगा। तो हे विप्रवर, मुझे सत्यनारायण कथा की विधि बताने की कृपा करें। तब ब्राह्मण वेशधारी श्री हरि बोले कि अभीष्ट कामना की सिद्धि के लिए पूजा की सामग्री एकत्र कर विधि पूर्वक भगवान सत्यनारायण की पूजा करनी चाहिए। सवा सेर के लगभग गोधूम चूर्ण में दूध और शक्कर मिलाकर उस चूर्ण को धृत युक्त कर श्रीहरि को निवेदित करना चाहिए। यह भगवान को अत्यंत प्रिय है। पंचामृत के द्वारा भगवान सालग्राम को स्नान कराकर गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य तथा तांबूल आदि उपचारों से मंत्रों द्वारा उनकी अर्चना करनी चाहिए।
अनेक मिष्ठान तथा भक्ष्य भोज्य पदार्थों एवं ऋतु फल फूलों से भक्ति पूर्वक पूजा करनी चाहिए। फिर ब्राह्मण तथा स्वजनों के साथ आदर पूर्वक कथा का श्रवण करें। इसके बाद प्रसाद वितरण कर बंधु बांधवों के साथ भोजन करना चाहिए। आगे ब्राह्मण वेशधारी श्री हरि ने कहा, जो मनुष्य इस प्रकार विधि पूर्वक सत्यनारायण भगवान की पूजा करते हैं, वे पुत्र पौत्र आदि से संपन्न होते हैं और उन्हें अंत में वैकुंठ की प्राप्ति होती है। इतना कहकर भगवान अंतर्धान हो गए और शतानन्द ब्राह्मण भी मन ही मन उनको प्रणाम करके अपने नगर की ओर चल दिए। ब्राह्मण ने मन ही मन निश्चय किया कि आज भिक्षा में जो भी धन प्राप्त होगा उससे मैं सत्यनारायण भगवान की पूजा करूंगा। उस दिन अनायास ही बिना मांगे प्रचुर धन प्राप्त हुआ। वे आश्चर्यचकित हो अपने घर आ गए। उन्होंने सारा वृतांत अपनी धर्म पत्नी को बताया। वह भी प्रसन्नता पूर्वक सत्यनारायण पूजा की तैयारी करने लगी। उसने अपने सगे संबंधी, बंधु बांधवों आदि सभी को पूजा में सम्मिलित होने के लिए आमंत्रित कराई। इसके बाद शतानन्द ने भक्ति पूर्वक भगवान की पूजा की। कथा की समाप्ति पर प्रसन्न होकर उनकी कामनाओं को पूर्ण करने के लिए भक्त वत्सल भगवान सत्यनारायण देव प्रकट हो गए। उनका दर्शन कर ब्राह्मण शतानन्द ने भगवान से पराभक्ति की याचना की और कहा कि हे भगवान, आप मुझे अपना दास बना लें। भगवान श्री हरि तथास्तु कहकर अंतर्धान हो गए। यह देखकर कथा में आए सभी जन विस्मित हो गए। वे सभी भगवान को दंडवत प्रणाम कर आदर पूर्वक प्रसाद ग्रहण कर अपने अपने घर को चले गए। तभी से लोक में इस कथा का प्रचार हो गया। सभी को यह ज्ञान हो गया कि भगवान सत्यनारायण का व्रत अभीष्ट कामनाओं की सिद्धि देने वाला है, कलह का नाशक एवं भोग और मोक्ष प्रदान करने वाला है। ऐसा ज्ञान होने पर सभी एक स्वर में बोले, जय हो सत्यनारायण भगवान की, जय श्री राम।